हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
पाली प्रदूषण की समस्या को लेकर पिछले लंबे समय से नई दिल्ली एनजीटी कोर्ट में हो रही सुनवाई के तहत गुरुवार को संभागीय आयुक्त जोधपुर ने बिना प्रदूषण नदी में फैलाए किस तरह से पाली की 600 से अधिक औद्योगिक इकाइयाँ संचालित हो सकती हैं, उसको लेकर तैयार एक्शन प्लान कोर्ट में प्रस्तुत किया। प्लान प्रस्तुत होने के बाद किसान पर्यावरण समिति ने इस पर कुछ आपत्तियाँ दर्ज करवाने का प्रयास किया, जिस पर सुनवाई के दौरान कोर्ट ने 10 दिन के भीतर सीईटीपी प्रदूषण नियंत्रण मंडल और किसान पर्यावरण समिति को जो भी आपत्तियाँ हैं 10 दिन के अंदर कोर्ट के भीतर दर्ज करवाने के लिए निर्देशित किया। न्यायालय ने अगली सुनवाई के लिए 28 जुलाई की तारीख तय की है। इससे पूर्व जिला कलेक्टर ने एनजीटी कोर्ट नई दिल्ली में खुद प्रस्तुत होकर एक्शन प्लान प्रस्तुत किया था, जिसे कोर्ट ने अपर्याप्त बताते हुए खुद संभागीय आयुक्त को मौका रिपोर्ट तैयार कर एक्शन प्लान के साथ कोर्ट में उपस्थित होने के निर्देश दिए थे। पिछले लंबे समय से एनजीटी कोर्ट में चल रही सुनवाई के दौरान किसान पर्यावरण संघर्ष समिति पाली की औद्योगिक इकाइयों पर प्रदूषित पानी सीता नदी में छोड़ने के आरोप लगाकर किसानों को उनके अधिकार दिलवाने की मांग कर रहे हैं, जिस पर लगातार एनजीटी गोष्ठ में सुनवाई हो रही है। पाली से जागरूक टीवी की रिपोर्ट।